हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं बबली, आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं अपने चैनल babli pandey kitchen में। फ्रेंड्स, आज मैं meethi puri की रेसिपी लेके आई हूं, जिसे मैंने गुड़ और गेहूं के आटे से बनाया है और ये बहुत ही soft spongy होती है और बहुत ही यूज़फुल रेसिपी है, क्योंकि इसे आप एक बार बना के तीन चार दिनों के लिए बिना फ्रिज के रख के खा सकते हैं। और अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हैं तो आपके लिए ये बेस्ट रेसिपी है, क्योंकि बहुत कम तेल एब्जॉर्ब करती है और अगर आप जर्नी में जा रहे हैं इसे लेके जा सकते हैं, बच्चों को tiffin में भी दे सकते हैं, सबको बहुत पसंद आएगी। तो फिर आइए बिना देर किए स्पॉन्जी meethi puri बनाना शुरू करते हैं। लेकिन इससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और बेल आइकन भी दबाएं, जिससे कि मेरे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले।
meethi puri बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक कप गुड़ लिया है और छोटे पीस में इसे काट लिया है। इसे एक बड़े से बर्तन में डालेंगे और एक कप भर के पानी डालेंगे इसमें। तो ध्यान रखिएगा, सारी चीज़ों का मेज़रमेंट एक ही बर्तन से करना है, तो कोई भी कप या कटोरी आप ले लें। और फ्लेम को ऑन करेंगे, गुड़ को अच्छी तरह से मिक्स करके मेल्ट होने तक पकाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उबाल आ चुका है। ज़्यादा नहीं पकाना है, चाशनी हमें नहीं बनाना है, सिर्फ जब गुड़ मेल्ट हो जाता है फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे रख देंगे ठंडा होने के लिए। और जब ये अच्छी तरह से ठंडा हो जाएगा तब आगे का काम करेंगे। गुड़ का मिश्रण ठंडा हो चुका है, तो अब meethi puri के लिए हम डो बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है गेहूं का आटा और उसी बर्तन से लेंगे जिससे एक कप मैंने गुड़ लिया था। तो हमें गेहूं का आटा तीन कप लेना है। मेजरमेंट का खास ख्याल रखना है। और इसमें जो सबसे ज़रूरी इंग्रेडिएंट्स है वो है बेकिंग सोडा। तो बेकिंग सोडा मैंने लिया है हाफ टी स्पून वाला जो छोटा सा चम्मच आता है उससे, और बिल्कुल ज़्यादा नहीं लेना है, एक चम्मच भर के ऊपर से लेबल कर लेंगे जिससे कि एक दो चुटकी भी ज़्यादा ना हो। और हाफ टी स्पून ही मैंने लिया है सौंफ। सौंफ को अच्छी तरह से ऐसे क्रश करके डालेंगे जिससे अच्छा सा फ्लेवर आए। और अगर आपको इलायची पसंद है तो आप इसकी जगह पर इलायची डाल सकते हैं। वन फोर टी स्पून डालेंगे नमक, जो कि टेस्ट को बहुत ही अच्छा बैलेंस करेगा, बहुत अच्छा टेस्ट देगा। अब ड्राई इंग्रेडिएंट्स को एक बार मिला लेंगे जिससे कि बेकिंग सोडा अच्छे से मिक्स हो जाए। इसके बाद एक छन्नी लेंगे और जो गुड़ का मिश्रण है उसे छान के डालेंगे। छान के डालना इसलिए ज़रूरी है कि गुड़ में कभी-कभी इम्प्योरिटी होती है, तो छानने से वो सारी निकल जाएगी। तो इस तरीके से हम पूरा एक बार में नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे जिससे कि एक बार डालने से गीला ना हो। तो देखिए इस तरह से मिलाना है हमें। और फिर स्पैचुला को हटा के हाथों से अच्छी तरह से आटा को गूंदना है, जैसे कि हम रोटी बनाने के लिए नीट करते हैं वैसे ही। तो इसे अच्छी तरह से हम नीट कर लेंगे। तो यहाँ पे सारा डो इकट्ठा हो चुका है, लेकिन हमें इसका जो डो है बहुत ही सॉफ्ट गूंदना है। तो थोड़ा-थोड़ा एक दो चम्मच पानी ऐसे छिड़कते हुए लगातार हम कम से कम पाँच से छः मिनट तक इसे नीट करेंगे, ऐसे जैसे कि मैं कर रही हूँ। देखिए, तो इसे एकदम जितना ही सॉफ्ट आप गूंदेंगे उतनी ही अच्छी meethi puri बनेगी, बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी सी। तो देखिए यहाँ पे बिल्कुल भी मैंने ऑयल नहीं लगाया है, बस हाथों को गीला करके ही डो को इकट्ठा करके रख देंगे। तो अब इसे हमें रखना है फॉर्मेट होने के लिए, हमने सोडा डाला है, इसकी वजह से ये फॉर्मेट होता है। तो अगर जल्दी है तो एक दो घंटे में भी आप बना सकते हैं, लेकिन अच्छे रिजल्ट के लिए आप इसे तीन से चार घंटे के लिए ढक के छोड़ दें।
अभी चार घंटे हो चुके हैं, एक बार डो को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, क्वांटिटी में भी ज़्यादा दिख रहा है क्योंकि ये प्लफी हो गया है और फूल गया है थोड़ा सा। तो पूड़ी बनाने के लिए हमें ऐसा ही डो चाहिए। डो हमारा रेडी है। थोड़ा सा ऑयल लिया है मैंने, हाथों को ग्रीस कर लेंगे और छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे और इसके बाद बस रोल करेंगे और फ्राई कर लेंगे। meethi puri बनके तैयार हो जाएगी। तो ऐसे नींबू के बराबर छोटा सा मैंने बॉल लिया है और अब इसे रोल करके भी दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे चकला और बेलन मैंने लिया है, इसे भी थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे क्योंकि ये डो थोड़ा सा गीला होता है तो चिपकने का डर रहता है। तो इस तरह से हल्का सा ऑयल लगा लगा के इसे रोल कर लेंगे और हल्के हाथों से रोल करेंगे इसे, ज़्यादा मोटा नहीं और ज़्यादा पतला भी नहीं करना है। ऐसा हमें करना है जैसे कि पूड़ी हम रोल करते हैं उससे थोड़ा सा मोटा होना चाहिए। तो बस देखिए इस तरह से, और इसे हम रख लेते हैं और एक बार फिर से मैं आपको रोल करके दिखा रही हूँ। बस इस चीज़ का ध्यान रखना है कि ज़्यादा मोटा भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। जैसा कि हम पूड़ी के लिए रोल करते हैं उससे थोड़ा सा मोटा। तो बस एकदम ये परफेक्ट है। और इसे फ्राई करने के लिए मैंने ऑयल पहले से गर्म कर लिया है। थोड़ा सा डो डाल के चेक कर लेंगे। तो डो डालने के बाद तुरंत जब ऊपर उठ के आएगा, इसका मतलब ये तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। हमें मीडियम हॉट ऑयल चाहिए इसे फ्राई करने के लिए। एक पूड़ी डालेंगे और पहले डालते समय फ्लेम को हमें ज़्यादा रखना है, उसके बाद थोड़ा सा मीडियम कर लेंगे और मीडियम टू हाई पे हम इसे फ्राई करेंगे। देख सकते हैं डालते ही ये तुरंत फूल जाता है और इसे पलट के दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। और देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना सुंदर दिख रहा है, एकदम फूला फूला सा। तो बहुत आसानी से ये बन जाता है। इसे निकाल के हम एक टिश्यू के ऊपर रखेंगे और इसी तरह से सारे पूड़ी को हम बना के फ्राई कर लेते हैं। एक बार में आप चाहें तो दो तीन पूड़ी भी डाल डाल के फ्राई कर सकते हैं, बहुत जल्दी से हो जाता है ये काम। जैसे ही एक सिक जाएगा इसे निकालते जाएंगे और साइड में एक एक करके डालते जाएंगे। और ये लीजिए फ्रेंड्स, स्पॉन्जी meethi puri बनके तैयार है। बहुत ही यम्मी बनी है। इसे बना के आप तीन से चार दिनों के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। बच्चों को tiffin में भी दे सकते हैं और चाहे कहीं जर्नी में लेके जा सकते हैं। सबको बहुत पसंद आएगी। इसे ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको मीठी स्पॉन्जी पूड़ी कैसी लगी।